कि दोस्तों आज में कोकोपीट में बर्गत के जो बीज होते हैं उनका जो फल होता है उनमें से बीज निकलते हैं अलकल के छोड़े बीज होते हैं जिस फल को तोड़के उसकी बीज को मैंने हेस में लगाया है देखते हैं इन दोनों में लगाया है देखें अभी लगा के मैं भी वास डिए हzetनों कोई ज़्यादा बड़ा कमनी किया तो देखते है है किछ ये कप तक ये आते हैं कर मैंने लगाए आप देखते हैं कितनी देर में को प्सकी च सब्सक्राइब करते हैं टो इसके लिए मैंने रात को ही चाहिजे किया है बाकी देखते हैं अब मेरे ओपर मैंने काड़ दिया था है अलो दोस्तों देखो जो में बीज में लगाये थे परकृत के और गलास में लगाये थे मैंने बीज दिन के बाद इतना सा अभी पोटा लगा हुए अभी और कोई पोटा नजर नहीं आया सिर्फ यही निजर आया ह मैंने इसको पहले गलास में लगाया था तो गलास में चुही बहुत जाया तंक कर रही थी चुही का बच्चा तो उसके बाद मैंने इसको गमले में लगा दिया था अभी बहुत चोटा है जितको पोटा इतने बड़े गमले में इस सिर्फ इतना सा निकला है एक ही पोटा निकला है कम से कम मैंने 20-25 से ज्यादा इसमें बीज लगाए थे तो आप आगे देखते हैं कितने दिन लगते हैं इसको थोड़ा बढ़ा होने में और कितने बीज इसमें से निकलते हैं सही तोस्तों देखो यह बर्गत का ट्री है जो एक दो पोदे और यह दो को देखो एक गोल गोल जो उसका जो फल होता है कि दो के क्रीब दो फल के क्रीब लगाए थे उसमें से सिर्फ तीन पोदे लगे हैं एक तू है तीन अभी इसका बहुंच सभी मैं पर ट्री अपना हूंगा तो इसके लिए मैंने जैसे जैसे जान में लगत रखे हुए है यह देखो इसे पॉर्ट में लगा हुआ है वी जा नेम लगई हुए है कि अधिक में पीपल जामून ऐसे अलग अलग तरह की कि मैं इसमें लगा रहा हूं कि अभी इसका पहुंच सब्सक्राइब करेंगे जो परकत है कम से कम एक महीने के बाद 20 दिन के बाद है कि अधे अपने हाफ पीज इतना सा पोता बनाया भी इसको बहुत समय लगता है अब उने के लिए तो थोड़ा समय चाहिए इसको मैंने कौन समय ना यह